Friends, welcome back to our YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी ककोड़ा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आपको और आपके फैमिली को बहुत ही पसंद आएगा। एक बार बनाने के बाद आप ककोड़ा जो है ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। तो आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ककोड़ा लिया है। आपको जितना बनाना हो उस हिसाब से जो है आप ककोड़ा कम या ज़्यादा आप ले सकते हैं। इसको मैंने अच्छे से धुल करके साफ़ कर लिया है और सूखे कपड़े से अच्छे से मैंने इसको पोंछ लिया है। तो यहाँ पर मैंने ये छोटे साइज़ का ककोड़ा लिया है। अगर आपको मीडियम साइज़ का मिलता है तो आप मीडियम साइज़ का भी आप ले सकते हैं। तो इस तरह से हम ककोड़ा के दोनों किनारों को हम थोड़ा थोड़ा सा हम काट करके हम निकाल देंगे। इस सब्ज़ी को अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। कहीं कहीं इसको खेकसा, ककोड़ा, परोड़ा, कटीला परवल बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर मैंने इसके दोनों किनारों को काट करके निकाल दिया है। इसको इस तरह से हम पतले पतले टुकड़ों में हम काट लेंगे। ककोड़ा जो है सब्जियों में बहुत ही ताकतवर सब्जी मानी जाती है और इसमें बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं और ये सब्जी जो है सिर्फ बरसात में ही मिलती है। तो जब तक ये सब्जी मिले तब तक आपको जो है इसको ज़रूर खाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको काट लिया है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ हम चलते हैं। तो गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे गर्म होने के लिए और इसमें हम दो बड़े चम्मच हम तेल हम डालेंगे। तो मैं यहाँ पे सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं आप उसमें जो है इसे बना सकते हैं। तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होने के बाद इसमें हम ककोड़ा को हम डाल देंगे जो हमने काट करके रखे थे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक हम फ्राई कर लेंगे। इसको हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इसमें से जो है हल्के से स्पॉट ना आ जाए। इसको मैंने तीन चार मिनट जो है फ्राई कर लिया है। देखिए इसमें हल्के से स्पॉट्स आ गए हैं। तो बस इसे हमें इतना ही फ्राई करना था। तो इस तरह से इसको हम किनारे पे हम लाएंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल हो ना निकल जाए। अगर आप इस तरह से kakoda ki sabji बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनती है। आप एक बार इस तरीके से बना करके ज़रूर देखिएगा, सबको जो है बहुत ही पसंद आएगी। और अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आप लोग वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन वीडियो को जो है लाइक नहीं करते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए, क्योंकि एक वीडियो बनाने में फ्रेंड्स बहुत मेहनत लगती है। यहाँ पर मैंने ककोड़ा को एक बाउल में निकाल लिया है। कढ़ाई में तेल जो है ज़्यादा है तो तेल को हम निकाल करके हम कम कर लेंगे। तो एक चम्मच की मदद से हम तेल को हम निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने देखिए तेल निकाल करके कम कर लिया है। सिर्फ दो चम्मच तेल कढ़ाई में है। अब इसमें हम पचफोरन हम डालेंगे। पचफोरन से तड़का देने से फ्रेंड्स इस सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। अगर आपके पास पचफोरन नहीं है तो सिर्फ आप आधी छोटी चम्मच आप जीरा आप डाल सकते हैं। और इसमें हम एक चौथाई चम्मच हम हींग डालेंगे। उन सभी चीज़ों को हम लाल होने देंगे। पचफोरन में फ्रेंड्स पाँच तरह के मसाले होते हैं। इसमें सौंफ, कलौंजी, अजवाइन, जीरा और मेथी दाना होते हैं। अगर आपके पास ये खड़े मसाले हैं ना तो आप थोड़ा थोड़ा सा इन मसालों को लेकर के आप पचफोरन मसाला आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पचफोरन जो है लाल हो गया है। तो अब इसमें हम प्याज हम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से मैंने स्लाइसों में काट लिया था। और अब इसमें हम मिर्ची हम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक मिर्ची को बारीक काट लिया है। आप तीखा जो है अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं।
और अब हम गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम एक से दो मिनट तक हम भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको दो मिनट तक भून लिया है, प्याज हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब इसमें हम स्वाद के अनुसार हम नमक हम डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर पूरी सब्ज़ी का नमक जो है इसी समय डाल दे रही हूँ। नमक डालने से फ्रेंड्स प्याज जो है बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाते हैं। तो यहाँ पर इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको प्याज को ब्राउन होने तक हम पका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स प्याज जो है हल्के से ब्राउन होना शुरू हो गए हैं। तब इसी स्टेज पर इसमें हम कुटा हुआ अदरक और लहसुन हम डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः कली लहसुन और एक इंच अदरक को मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से कूट लिया था। आप चाहें तो अदरक और लहसुन का पेस्ट आप डाल सकते हैं आधी चम्मच। और इन सभी को हम मीडियम फ्लेम पर हम एक से दो मिनट तक हम भून लेंगे ताकि जो लहसुन और अदरक का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अदरक और लहसुन को मैंने बाद में इसलिए डाला है फ्रेंड्स क्योंकि अदरक और लहसुन अगर हम पहले डाल देते ना तो ये कढ़ाई के तली में जो है चिपकने लगता है। यहाँ देखिए सारी चीज़ें जो है अच्छे से भून गई हैं तो गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसमें हम कुछ मसाले हम डालेंगे। तो इसमें हम एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर हम डालेंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। इससे जो है सिर्फ बढ़िया सा कलर आता है। इन मसालों को हम आधे मिनट तक धीमी आंच पर हम भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने मसालों को जो है बढ़िया से भून लिया है। अब इसमें हम ककोड़ा को हम डालेंगे जो हमने फ्राई करके रखा था और इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स आप एक बार इस तरह से kakoda ki sabji जो है बना करके ज़रूर देखिएगा, आपको पसंद आएगी। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल मसालों में बन करके तैयार होती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैंने यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें आधी छोटी चम्मच हम गरम मसाला पाउडर हम डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद लो फ्लेम पर इसका हम ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट तक इसको हम पका लेंगे ताकि जो सारे मसाले हैं बढ़िया तरीके से ककोड़ा में घुल मिल जाएँ। और इसको हमें ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ककोड़ा को पहले ही फ्राई किया था तो इसलिए पहले से ही पके हुए हैं। यहाँ पर देखिए चार मिनट हो गए हैं, हमारी सब्ज़ी जो है एकदम बढ़िया से बन गई है और इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें थोड़ा सा हम खट्टापन लाने के लिए इसमें आधी छोटी चम्मच हम आमचूर का पाउडर हम डालेंगे। चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह आप इसमें एक नींबू का रस डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर डाला है और इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हम हरा धनिया हम डालेंगे और अच्छे से इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। और इसका हम ढक्कन लगा करके लो फ्लेम पर इसको हम एक मिनट हम और पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चटपटी मसालेदार kakoda ki sukhi sabji जो है बन करके तैयार है। तो मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए ककोड़ा जो है एकदम बढ़िया से पक गए हैं। तो गैस को हम बंद कर देंगे और चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप इस सब्ज़ी को जो है रोटी के साथ, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। तो आप एक बार इस तरीके से kakoda ki sabji बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी को ये बहुत ही पसंद आएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिले। कल मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.